प्यारेलाल जी नमस्कार।
सर नमस्कार। नमस्कार सर नमस्कार।
आज आपको पक्का अपना घर मिला है। आज आपकी खुशी बहुत स्वाभाविक है और मैं देख भी रहा हूं, आप अपने श्रीमती जी के साथ बैठे हैं, बड़ा आनंद होता होगा आपको तो।
जी सर, बहुत आनंद है हमको।
प्यारेलाल जी, कभी सोचा था कि आपके यहाँ एक पक्का अपना घर होगा और आपके सपने पूरे भी होंगे? क्योंकि वादे तो आप लोग कई सालों से सुनते आते होंगे।
सर हमको विश्वास था कि हमको अवश्य मिलेगा, जैसा सबको मिल रहा है सर वैसा हमको भी मिला। हमको विश्वास है कि आवास हमको भी मिल गया।
तो आज घर का आपका प्रवेश हो रहा है, तो खाना क्या पकाया आज?
सर बनवाए हैं खाना,
क्या बनवाए हो बताइए ना।
चावल दाल पूड़ी सब्जी।
वाह, कुछ मीठा भी बनाया होगा?
सर मंगवाए हैं मीठा।
मीठा मंगवा लिए हो?
जी।
वाह। हम्म। अच्छा, पहले आपका मकान कैसा था और मकान में क्या दिक्कत थी?
सर हमारा मक... सर हमारा मकान कच्चा का था, खपड़ैल था। आंधी तूफान में खपड़े उड़ जाते थे, पानी गिरने पर बहुत चूता था, इसलिए बहुत समस्या था।
हम्म। हम्म।
सर हमको आवास मिल गया तो बहुत आनंद आ गया।
अच्छा, आपको ये घर कब स्वीकृत हुआ था?
सर हमारा मकान सन 2019 में हमको मिला,
हम्म, हम्म। यानी मकान तो अभी मिला कि उस समय तय हुआ कि अब मिलेगा मकान, क्या हुआ?
लगभग दिसंबर दिसंबर में। सर हमको मकान मिला
हम्म।
और लगभग पंद्रह दिन की पहले पूर्ण हो चुका।
अच्छा अच्छा, यानी एक साल पहले मकान बनाने का आपको तय हो गया और बाद में एक साल में आपने इसको आज पूरा कर दिया, पंद्रह दिन पहले।
जी।
हाँ हाँ। तो आपको ये मकान लेने में, मैं जरा ब-, ऐसी बात पूछ रहा हूं, बुरा मत मानना और बताते समय संकोच भी मत करना, सच बता देना, बताएंगे ना?
जी सर। जी सर बताएंगे।
क्या आपको ये सब मकान पाने में किसी से लेन देन की बात हुई हो, किसी ने कुछ मांगा हो, परेशान किया हो, दफ्तरों में बैंक में चक्कर काटने पड़े हो और आप मन को लगा छोड़ो यार मकान नहीं चाहिए, क्या मोदी जी बातें करते हैं, कुछ बेकार है सब, ऐसा हुआ क्या कभी?
नहीं सर, कभी नहीं हुआ ऐसा। समय समय पर किस्त हमको मिलती गई और हमको दिक्कत नहीं आई, कोई परेशान नहीं किए, कोई पैसा नहीं हमसे मांगे, इसलिए कि आवास हमारा धीरे धीरे बन गया और
कभी नहीं हुआ। हाँ, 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 हाँ।
अच्छा, मकान बनाते समय आप पति पत्नी में भी झगड़ा होता होगा, वो कहती है नहीं इधर का बनाओ, वो कहती है दरवाजा इधर डालो।
राखड़ वाला ईंट हम लगाए। नहीं सर, कभी नहीं हुआ। नहीं सर, कभी नहीं झगड़ा हुआ, कभी बातचीत नहीं हुई।
आपकी चलती होगी, आप, आप उनकी सुनते ही नहीं होगे।
नहीं सर, ऐसा कोई बात नहीं है।
हैं।
और हम मकान बनाए और क्या कहते हैं, राखड़ वाला ईंट लगाए। पूछे दो चार आदमी से कि राखड़ वाला ईंट कैसा होता है, तो लोग बताए कि मजबूती भी है, अच्छा है।
अच्छा। हाँ। आपके यहाँ तो, आपके यहाँ तो आप जिस इलाके में हैं वहाँ तो शायद काफी बड़ी मात्रा में इस प्रकार की ईंटें मिलती है ना?
जी सर, मिलती है, यहाँ प्लांट है हमारे गांव में।
हाँ, और ये ईंटें तो बड़ी मजबूत भी होती है, सस्ती भी होती है।
इस जी सर, इसलिए हम मंगवाए उसको।
हम्म। अच्छा, पक्का घर तो आपको मिल गया, अब आपकी जिम्मेदारी बढ़ गई है। अब आपको अपने बच्चों को खूब पढ़ाना है। क्या पढ़ाओगे ना?
जी सर, पढ़ा रहे हैं। जी सर, पढ़ा रहे हैं।
हाँ, अभी क्या पढ़ाते हैं बच्चों को?
सर अभी तो स्कूल बंद है लॉकडाउन के चलते, इसलिए कि
नहीं नहीं, वो तो ठीक है, लेकिन पढ़ाते क्या है? किस, किस क्लास में पढ़ते हैं?
पढ़ाते हैं इस इन साल में एक बड़े वाले बच्चे ग्यारहवीं में पढ़ेगा, एक छठवीं में, एक पांचवी में।
अच्छा, देखिए, ये जो योजना है वो सिर्फ मकान बनाने की योजना नहीं है, बल्कि गरीब को आत्मविश्वास देने की योजना है, ताकि वो छोटी-छोटी समस्याओं जैसे घर, बिजली, पानी, ईंधन, ये रोजमर्रा की जो जद्दोजहद है ना, उससे वो बाहर निकलकर अपने काम में, अपने भविष्य के लिए, अपनी प्रगति के लिए अपना पूरा ध्यान लगा सके।
जी।
कड़ी परिश्रम के बाद जब रात को थका हुआ वो जब घर पहुंचे तो मेरा गरीब भाई चैन की नींद सो सके और अगले दिन फिर तारो ताजा होकर फिर काम से निकल पड़े। मैं समझता हूं कि गरीबी को पराजित करना है, गरीबी से बाहर निकलना है, तो गरीब की ताकत बहुत बड़ी ताकत बन जाती है। और हमारी कोशिश यही है कि गरीबी से मुक्ति पाने का, गरीबी हटाने का सबसे बड़ा रास्ता है गरीब को ताकतवर बनाना, और उस रास्ते को हम आगे बढ़ा रहे हैं। और गरीब को अपनी लड़ाई लड़ने की जो ताकत मिल रही है उसका परिणाम भी नजर आने लगा है। तो मैं आपको बहुत शुभकामनाएं देता हूं। इस नए घर में बच्चों की शिक्षा दीक्षा बहुत अच्छी हो। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।